तो हलो दोस्तो आज हम आन्बोक्सिंग करने जाते हैं लाव आगनी 5G जो काफी इंडिया में लॉंच वाचार फाच मंत होगे चबाव इस यह हमें आन्बोक्सिंग करने में लेट हो चुए तो आपको इसलिए sorry भोलता हूं हम आज हम आंबोक्सिंग करेंगे को मुझे यूज करता हूं कुछ क तीन–4 दिन हो चुके का आपको आन्बोक्सिंग और रिभी देता हूं को आपको clear box opened करते हैं बोक्स में आपको 38 गारी सब्सक्राइबror ऑनवीत पैप typ शींडवेह कुछ तो आपको इसमें बता देगी मोबाइल की डिजाइन जो डिजाइन लावा ने दी है वो काफी अच्छी डिजाइन दी है लोग भी काफी अच्छा है और जब आप डिस्प्ले पार्ट वराते हो तो डिस्प्ले मोबाइल को अन करते हैं तो वह 6.7 एट इंज की फुल मिल जाती है उसके साथ उन्होंने 19 हर्ट रिप्रेश रेट दी है और जो हम बात कर लेते हैं इसकी केमरा पार्ट आपको दिया गया है उसमें आप 64 मेगापिसल प्राइमरी और 5 मेगापिसल का माइक्रो और 2 मेगा आल्ट्रावाइड और 2 का डैप्त और 16 MP का सेल्फी केमर जो फोर्ट आप ठीक ठाक जाते हैं अच्छी वालिटी है और वीडियो रिकोर्ड आपको फूल एचीडी में दे सकता है और आपको यह आउटो बॉक्स मिलता है एंटो डेलेंट 12 ने मिला तो यह गटिया चीज हो चुकिया और कनेक्टिविटी बात करने हैं 5G लॉंच य यह तो ठीक ठाक है और डुएल बैंड फॉक्स में जाता है और डेस देस मतलब दोनों सीम पर आप फाइजी चला सकते हैं वाइफाइज को लिंग सब्सक्राइब जाता है और क्या पता है इसमें आपको 5000 मिलियम्परी बेटेल हो जाती है और हम बात करते हैं 5G प्रोसेसर जो आपको मेड़ेटेक डामेंड शीटी एट एंड रेट एंड टैन मिलता है जो इसकी पावरफु प्रोसेसर दिया गया जो काफी अच्छी बात है आप इसमें मल्टिटास्विट देली उजर्श के ठीक ठाक है तो काफी अच्छी बात है यह लावान ही क्या तो आपको में 30W की सुकरफाइट और 5000 मिलियम बेटर मिलते है तो आपको इन तेस मीनिट में आपको मॉबाइल की को पचास परसेंट तक भूल से आप परसेंट तक चार्ज कर शकता इतनी कैपिशिते आपको इस चार्ज करने में एक गंटा मिनियम लग सकता है तो आए निस आई हो क् झाल झाल